Hello everyone, this is Surbhi, welcome to Study Hacks. कैसे हो सब? आई होप आप लोग सब ठीक है, अपनी स्टडी को अच्छे तरीके से कवर अप कर रहे हैं। डिस्कशन जो रहेगा ये कंबाइंड रहेगा फिफ्टीन एंड सिक्सटीन, सिक्सटीन अप्रैल का, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आ, तो आइए आज का डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक डे से शुरुआत करेंगे जिसका नाम है वर्ल्ड हेमोफीलिया डे। हीमोफीलिया एक डिसऑर्डर रहता है, एक बीमारी रहती है, जैसे कि किसी को इंजरी हो जाती है, चोट लग जाती है, तो ब्लड क्लॉटिंग जो रहती है वो एक नॉर्मल वे से नहीं हो पाती है। ब्लड जो है इंटी-, अ, इंटरनल ब्लीडिंग या फिर एक्सटर्नल ब्लीडिंग जो है वो कंटिन्यू रहती है। तो इसको हीमोफीलिया एक डिसऑर्डर का नाम दिया गया है। तो इसी के ही, अ, इसी की अवेयरनेस के लिए ये डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड लेवल पे। तो ऑब्जर्व किया जाता है ग्लोबली इसको सेवनटीन अप्रैल, और अवेयरनेस फैलाई जाती है लोगों में हीमोफीलिया डिसऑर्डर से रिलेटेड और जो अदर ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स रहते हैं उससे रिलेटेड। ये डे जो है वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ हीमोफीलिया, अ, के फाउंडर फ्रैंक शैंचुनबेल के बर्थडे पे ये सेलिब्रेट किया जाता है और ये थर्टी फर्स्ट एडिशन है इस डे का, वर्ल्ड हेमोफीलिया डे। ये डिसऑर्डर जो है यहाँ पे जो नॉर्मल ब्लड क्लोटिंग रहती है वो नहीं हो पाती है और ब्लड जो रहता है can not clot, uh, properly, excessive bleeding external and internal occurring after any injury और डैमेज। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ब्लड वेसल्स हैं, अगर कोई इंजरी रहती है तो ब्लड वेसल्स में, अ, डैमेज देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ब्लड जो है वो इसकी ब्ल-, ब्लड जो ब्लीडिंग देखने को मिलती है एक इंजरी में, डैमेज में। जब ये नॉर्मल ब्लड क्लोटिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नॉर्मल वे से रहती है। अगर हीमोफीलिया की बात करें तो यहाँ पे ब्लड क्लोटिंग सही तरीके से नहीं हो पाती है, तो ब्लड जो है वो कंटिन्यू, अ, कंटिन्यू ब्लीडिंग करता रहता है। तो यहाँ पे जो है इसको एक डिसऑर्डर का नाम दिया गया है जिसको हीमोफीलिया बोला गया है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। और इसके अलावा मैं अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे मैं थीम लिखना भूल गई हूँ, तो इस डे की थीम है एक्सेस फॉर ऑल पार्टनरशिप। तो एक्सेस फॉर ऑल पार्टनरशिप जो है इस डे की थीम है, वर्ल्ड हीमोफीलिया डे की, और इसको सेवनटीन अप्रैल में सेलिब्रेट किया जाता है, यानी कि कल के दिन इसको सेलिब्रेट किया गया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ये जो सेशन है आप लोगों का फिफ्टीन और सिक्सटीन अप्रैल का, ये कंबाइंड रहेगा। किसी, अ, कारण की वजह से मैं अपलोड नहीं कर पाई थी, क्योंकि जहाँ पे मैं थी वहाँ पे जो था नेटवर्क बहुत इशू था, जिसकी वजह से जो है यहाँ पे, अ, जो लेक्चर था वो अपलोड नहीं हो पाया। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ये डे से रिलेटेड जो जो मैंने आपको फैक्ट बताए हैं, अगर आपको फिर भी डाउट होगा तो प्लीज़, अ, कमेंट सेक्शन में डाउट को ज़रूर शेयर कीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। काफ़ी सारा इंपॉर्टेंट है सोलोमन आइलैंड। अभी चाइना क्या कर रहा है, चाइना ने यहाँ पे कुछ चीज़ें यानी कि जैसे वेपन्स वगैरह डिप्लॉय किए, किए गए हैं यहाँ पे सोलोमन आइलैंड में, उसकी वजह से यहाँ पे ये न्यूज़ में है। तो सोलोमन आइलैंड क्या है इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सोलोमन आइलैंड जो है इसके बारे में पहले मैप में आप देख लीजिए।
यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया में आपको यहाँ पपुआ न्यू गिनिया के ईस्ट साइड यहाँ पे सोलोमन आइलैंड देखने को मिलता है, जिसकी कैपिटल है होनीनारा। क्लियर? तो ये पैसिफिक ओशन कॉरल सी है यहाँ पे। तो सोलोमन आइलैंड की लोकेशन आपको क्लियर होनी चाहिए। और यहाँ पे फिजी है, फिजी एक कंट्री है छोटी सी, और न्यू कैलेडोनिया ये फ्रांस की जो है टेरिटरी है। ओके, तो ऑस्ट्रेलिया के आपको यहाँ पे east side, north east side ये देखने को मिलेगा। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। उसके अलावा यहाँ पे हम देखते हैं सोलोमन आइलैंड के बारे में। सोलोमन आइलैंड जो है ये पार्ट है एथनिकली मेलानेशियन ग्रुप जो है आइलैंड का, और ये पैसिफिक ओशन में लाई करता है between Papua and Guinea and वेनेता वेनुताउ। ठीक है, वेनेताउ यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो वेनेताउ के बिटवीन यहाँ पे लाई करता है। क्लियर, यहाँ पे आप देख सकते हैं वेनेताउ वेनेताउ की लोकेशन। क्लियर, यहाँ पे इसको इरेज कर देती हूँ ताकि आपको क्लियर क्लैरिटी से दिखे। तो ये है वेनेताउ। तो वेनेताउ और पपुआ न्यू गिनिया के बिटवीन आपको सोलोमन आइलैंड की लोकेशन देखने को मिलती है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए ये आइलैंड जो था इनिशियली ब्रिटिश एम्पायर के द्वारा यहाँ पे कंट्रोल किया गया था ड्यूरिंग कॉलोनियल एरा में। इस इवेंट के थ्रू यहाँ पे जो था इसके बाद जर्मनी के हाथ ये रहा, फिर जापान के कंट्रोल में आया, फिर यूके के कंट्रोल में, फिर अमेरिका के द्वारा यहाँ पे जो था कंट्रोल किया गया from Japanese during world war second के दौरान। वर्ल्ड वॉर सेकंड कब हुई थी? वर्ल्ड वॉर सेकंड हुई थी 1939 से लेके 1945 तक। अगर मैं वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की बात करूँ तो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट हुई थी 1914 से लेके 1918 तक। तो ये आपको वर्ल्ड वॉर फर्स्ट का टाइम ड्यूरेशन और वर्ल्ड वॉर सेकंड का टाइम ड्यूरेशन भी याद रखना है। इसके अलावा हम, हम लोग बात करें ये आइलैंड जो था ये इंडिपेंडेंट हुआ 1978 में to become a constitutional monarchy यहाँ पे आई under the British crown. Parliamentary system यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया, एक पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट यहाँ पे स्टैब्लिश की गई। फिर कंट्री जो थी ये मेंबर ऑफ ये बनी, स्पेशली कॉमनवेल्थ की मेंबर भी बनी ये। कॉमनवेल्थ मेंबर कौन से रहते हैं? यहाँ पे ब्रिटिशर्स का कंट्रोल रहा था, कॉलोनियल यहाँ पे रूल रहा था ब्रिटिशर्स का जिन जिन कंट्रीज़ के कंट्रीज़ के ऊपर, वहाँ वो वाली सारी कंट्रीज़ कॉमनवेल्थ की मेंबर बनी और हमारी कंट्री भी इसका पार्ट है। तो कॉमनवेल्थ गेम्स भी आपको देखने को मिलती है। ये एक इंडिपेंडेंट एंड गवर्नर जनरल यहाँ पे अपॉइंट किए गए as a unicameral national parliament. तो सोलोमन आइलैंड जो है कहाँ पे लोकेटेड है ये आपको आपको क्लियर होना चाहिए। उसके अलावा अगर मैं बोलूँ कि अपनी कंट्री के संदर्भ में देखें तो ये हमारी कंट्री है, तो यहाँ पे आपको सोलोमन आइलैंड्स देखने को मिलते हैं और ये है Papua New Guinea. Okay, I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पाम किंग के बारे में बात की जा रही है। पाम किंग आखिर है क्या? तो रिसेंटली ही अभी रेयर बटरफ्लाई पाम किंग जिसका नाम है अमेस्थुसिया, अमेस्थुसिया, अ, पिदी, अ, पिदिपोसिस, ओके। तो ये इसका साइंटिफिक नेम है, तो साइंटिफिक नेम भी आप लोगों ने ध्यान में रखना है। और ये रेयर बटरफ्लाई पाम किंग जो है ये कहाँ पे अभी, अ, पाई गई है? ये तमिलनाडु में फर्स्ट टाइम ये स्पॉट की गई है। तो ये three hundred twenty first species है बटरफ्लाई की जो तमिलनाडु में पाई गई है अमंग वन, 1500 स्पीसीज में से, और हमारे इंडिया में ये पाई गई है। पाम किंग की बात करें तो फर्स्ट रिकॉर्ड कब की गई थी? ये की गई थी, अ, नाइनटीन नाइ-, अ, एट, नाइ-, एटीन नाइन्टी वन में साउथ इंडिया, साउथ इंडिया में की गई थी बाय द ब्रिटिश साइंटिस्ट जिनका नाम था H S, अ, फर्ग्यूसन, 1891, क्लियर। तो ये ब्रिटिश, जब हमारी कंट्री में ब्रिटिशर्स का कंट्रोल था उस टाइम ये फर्स्ट पाम किंग जो इसकी स्पीसीज थी इसकी, अ, स्पोर्ट की गई थी by the British scientist H S Ferguson 1891 में, clear. More than a century later, फिर बाद में इसको यानी कि 100 साल के बाद यहाँ पे जो था 100 साल से भी ज़्यादा टाइम हो चुका था, फिर इसको फिर से रीडिस्कवर किया गया 2007 में। तो पाम किंग जो है ये बिलोंग कहाँ, अ, कहाँ से करती है? नेम पैलिडाई सब फैमिली जो है, और फीड्स ऑन पाम कोकोनट, यानी कि ये, अ, अपना जो भोजन है वह वो कहाँ से लेती है? पाम से, कोकोनट एंड, अ, कैलामस वेराइटीज़ जो रहती है प्लांट्स की। बटरफ्लाई, ये एक बटरफ्लाई की स्पीसीज़ है और ये इसके करेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो ये ब्राउन कलर का, अ, इसका बॉडी स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, यानी कि बॉडी का जो कलर है, एंड डार्क बैंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, डार्क बैंड्स रहते हैं। एंड इसको डिस्क्राइब किया गया है as a reclusive mostly resting in the shade. यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कितनी प्यारी इसकी शेड है, नेचर है ये, ठीक है। नेचुरली इनकी जो, अ, यानी कि शेप जो बनाई गई है, और कलर जो है एक वुडन टाइप कलर रहता है। अगर वुड पे ये रहे तो ये इतनी दिखाई नहीं देगी, यानी कि अगर पेड़ पे रहे ये तो it is not easy to spot a palm king because wood colour, ठीक है, जिसको, अ, ढूंढ पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि इसका कलर ही कैसा है, एक वुड की तरह है, ठीक है, तो इसको स्पॉट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। ये एक rarely spreads its wing, okay. Distribution की अगर बात करें तो कि इसकी स्पीसीज़ कहाँ कहाँ पे पाई जाती है, अगर इसकी स्पीसीज़ की हम लोग बात करें across the, uh, part of India में पाई तो जाती है, उसके अलावा Myanmar, Indo China, peninsula, Malaysia and Thailand में पाई जाती है। इंडोनेशियन जो आरपीलेज, आरपीलेजो है, यानी कि जो द्वीप समूह रहता है, इन फिलीपींस में पाई जाती है। अगर अपनी कंट्री की मैं बात करें तो पाम किंग जो यहाँ पे, अ, स्पोर्ट की गई है, रिकॉर्डेड की गई है इसकी स्पीसीज। फॉरेस्ट जो है अरिपा सेंड्रेनी पेरियार टाइगर रिजर्व जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, केरला में है ये। और south of western Ghat, western Ghats का तो आपको पता ही है, कितनी बार आपको रिवाइज़ करवा चुकी हूँ, तो आज भी हम लोग रिवाइज़ कर लेते हैं। तो वेस्टर्न घाट ये है वेस्ट पार्ट हमारी कंट्री का और ये है ईस्ट पार्ट, क्लियर। तो वेस्टर्न घाट में गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला एंड तमिलनाडु, टोटल छः स्टेट्स जो हैं वेस्टर्न घाट्स में आती हैं। और ईस्टर्न घाट्स की बात करें तो वेस्ट बंगाल, उड़ीसा आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु। याद रखिएगा वेस्टर्न घाट्स में तमिलनाडु भी जो है पाया जाता है, उसका पार्ट है वेस्टर्न घाट्स का, कुछ पार्ट जो है तमिलनाडु का, और ईस्टर्न घाट्स में भी आता है। क्लियर? तो टोटल सिक्स पाए जाते हैं वेस्टर्न घाट्स। क्लियर है इतना? तो पेरियार टाइगर रिजर्व जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा केरला में, तो यहाँ पे जो इसकी स्पीसीज पाई जाती है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा आपके सामने एक क्वेश्चन है जो मैंने आपसे डिस्कस भी किया था और 2016 में यूपीएससी के द्वारा पूछा भी गया है कि रिसेंटली ही हमारी कंट्री के जो साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा एक डिस्कवर किया गया न्यू एंड डिस्टिंक्ट स्पीसीज किसकी, बनाना प्लांट की, जिसकी हाइट है अप्रोक्स आप देख सकते हैं इलेवन मीटर है, ऑरेंज कलर फ्रूट पल्प है, और ये हमारी कंट्री के कौन से पार्ट में डिस्कवर किया गया। ऑप्शन ए है अंडमान आइलैंड, ऑप्शन बी है अनाईमलाई फॉरेस्ट, ऑप्शन सी है माइकल हिल्स, ऑप्शन डी है tropical rain forest of north east. तो इसका आंसर जो है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। तो सही आंसर क्या है इसके बारे में ज़रूर बताइएगा, अच्छे तरीके से क्वेश्चन को एनालाइज कीजिएगा, इसके बारे में ऑलरेडी आपको पढ़ा चुकी हूँ। तो इसका सही आंसर है अंडमान आइलैंड। अंडमान आइलैंड में ये स्पीसीज पाई गई थी, बनाना की स्पीसीज मूसा मूसा इंडेमेनेसिस। ये डिस्कवर की गई कहाँ पे, team of scientist from the botanical survey of India के द्वारा, रिमोट जो कृष्णा नाला ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है वहाँ पे, लिटिल अंडमान आइलैंड में। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो यूपीएससी के द्वारा ऑलरेडी ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। या काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये लेज़र मिसाइल डिफेंस सिस्टम के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है। ऐसे रहता है कि जैसे मिसाइल्स वगैरह जो है वहाँ पे अनदर कंट्री पे जो है वॉर के टाइम पे वहाँ पे छोड़ी जाती है, ठीक है, एनिमी कंट्री के ऊपर। तो ये क्या रहता है कि लेज़र टाइप है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पिक्चर में, ठीक है, यहाँ पे आप देखिए लेज़र टाइप ये मिसाइल सिस्टम है, ये इनविजिबल इन नेचर है। क्लियर। रिसेंटली ही इसराइल के द्वारा ये सक्सेसफुली इसका टेस्ट किया गया है new laser missile defence system का। ये एक इंटरसेप्टर मोटार्स रॉकेट है, एंटी टैंक मिसाइल सिस्टम है ये। इसराइल का जो आयरन डोम डिफेंस सिस्टम है, आयरन डोम डिफेंस सिस्टम क्या है ये आपके सामने है। तो आयरन डोम डिफेंस सिस्टम एक तरह का मिसाइल सिस्टम है। अगर एनिमी एनिमी कंट्री क्या करती है, वॉर के टाइम में मिसाइल छोड़ती है हवा हवा में, तो ये हवा ही हवा में क्या कर देती है, उस मिसाइल को डिस्ट्रॉय कर देती है, ये अपनी कंट्री तक पहुंचने नहीं देती है। अगर यहाँ से एनिमी कंट्री ने मिसाइल छोड़ी है, यहाँ पे एक रेडार सिस्टम है, ये डिटेक्ट करेगा रॉकेट को। दूसरा कंट्रोल सिस्टम है, यहाँ पे एस्टिमेट लगाया जाएगा इम्पैक्ट पॉइंट का। तीसरा यहाँ पे लॉन्चर फायर मिसाइल सिस्टम है, ठीक है, तो ये क्या करेगा, मिसाइल को लॉन्च करेगा और हवाई हवा में इसको डिस्ट्रॉय कर देगा।
और ये सिस्टम काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल भी रहा इसराइल के लिए। उसी तरह से यहाँ पे अमेरिका का जो है थार्ड सिस्टम है, उसी प्रकार से एस फोर हंड्रेड सिस्टम है रशिया का, जो हमारी कंट्री के द्वारा अभी हाल ही में ही खरीदा गया है। क्लियर? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एस फोर हंड्रेड सिस्टम जो हमने रशिया से खरीदा है और यूएसए के द्वारा सेंशन लगाने की भी बात की गई थी। तो ऐसा ही मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो है टर्की के द्वारा भी खरीदा गया। क्लियर? आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अब इसराइल की हम लोग बात कर लेते हैं। इसराइल आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है जेरूसलम, गाजा स्ट्रिप है, वेस्ट बैंक है, गोलन हाइट है। तो गोलन हाइट आज के टाइम में किसके कंट्रोल में है ये आप लोग बताइएगा, काफ़ी बार पढ़ा भी चुकी हूँ। जॉर्डन और सीरिया, लेबनान और यहाँ पे इजिप्ट, ये क्या इसकी बॉर्डर जो कंट्रीज़ के बॉर्डर है ये टच करते हैं किसको, इसराइल को। इसके अलावा यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग इसराइल मेड जो लेज़र सिस्टम है इसको आयरन बीम के नाम से भी जाना जाता है और ये design and serial defence system है। सीरीज़ जो है एरियल डिफेंस सिस्टम की, इसमें इंक्लूडेड मोस्ट कॉस्टली ये रॉकेट इंटरसेप्टिंग है। आयरन बीम्स इंटरसेप्शन की अगर बात करें, ये काफ़ी साइलेंटली वर्क करता है और दे आर इनविजिबल. यूज़ किया जाता है इसको detect energy weapon system and can go long way in providing aerial defence. Clear? इसको little is known as about laser system effectiveness but it is expected to be deploy on land, in the air, at the sea. यानी कि इसको लैंड के ऊपर भी, एयर के ऊपर भी, सी के ऊपर भी इसको डिप्लॉय किया जा सकता है। इफेक्टिवली एक्यूरेसी देखिए तो इसकी easy to operate tool, significantly cheaper than any other existing mean of protection. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो याद रखिए ये किसके द्वारा अभी इसका सक्सेसफुली टेस्ट किया गया है लेजर मिसाइल डिफेंस सिस्टम का, वो है इसराइल। उसके अलावा आपके सामने एक क्वेश्चन है, इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। 2018 में यूपीएससी के द्वारा ये क्वेश्चन पूछा गया, what is terminal high altitude area defence यानी कि थाड, अभी हाल ही में न्यूज़ में था, ये कौन सी कंट्री का है? ऑप्शन ए है an Israeli radar system, option B है India's indigenously anti missile programme, option C है an American anti missile system, option D है defence collaboration between Japan and South Korea. तो अभी आपको मैंने इसके बारे में बताया था, तो इसका सही आंसर बताइएगा ज़रूर। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि ये अमेरिका का एंटी मिसाइल सिस्टम है। ये एक एंटी मिसाइल सिस्टम है थार्ड, जिसकी फुल फॉर्म आपको याद रखनी है terminal high altitude area defence. ये एक intercept and destroy short medium range ballistic missile है during terminal phase flight when they are falling towards the target. ठीक है, जैसे मैंने आयरन डोम के बारे में तो बताया वैसे ही वर्क करती है। एक और क्वेश्चन आप लोगों के सामने, आप लोगों ने बताना है, ये ट्रेडिशंस है, फेस्टिवल्स है, कौन सी स्टेट से ये बिलोंग करते हैं। 2018 में यूपीएससी के द्वारा पूछा गया। जैसे छपचर कुट फेस्टिवल कहाँ पे ये सेलिब्रेट किया जाता है, मिजोरम में किया जाता है, या फिर ये जो है सेकंड आपको बता रखा है कोंगजोम परभा बालाद, ये मणिपुर में किया जाता है। थंगता डांस जो है ये सिक्किम, सिक्किम का है। तो कौन सा पेयर जो है वो सही है ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए है वन ओनली, ऑप्शन बी है one and two only, option C है थ्री ओनली, ऑप्शन डी है टू एंड थ्री ओनली।
तो इसका सही आंसर देखने के, देखने से पहले आपको बता दूँ, थंगटा डांस जो है ये मणिपुर का है, ठीक है। तो एक मार्शल आर्ट फॉर्म है ये थंगटा, तो ये आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो ये काफ़ी बार मैंने डिस्कस भी किया है। तो ऑप्शन थ्री जो है ये तो गलत हो गया, तो ये भी गलत जाता है, ये भी गलत जाता है। अगर बात करें यहाँ पे कोंगजा जोम प्रभा बालत, ये मणिपुर का ही है, ठीक है, और ये ऑप्शन सेकंड जो है वो सही हो जाता है, इसलिए यहाँ पे जो है ऑप्शन बी सही है। क्लियर, ऑप्शन सेकंड तो एक ही ऑप्शन में है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही रहेगा। यहाँ पे हम देख लेते हैं कप चपचर कुट जो ये ओल्डेस्ट फेस्टिवल है मिजोरम का, और ये ग्रेट कल्चरल सिग्निफिकेंस यहाँ पे देखने को मिलता है। कोंगजोम प्रभा ये एक सिंगिंग की तरह यहाँ पे परफॉर्म किया जाता है, यानी कि सिंगिंग यहाँ पे सॉन्ग्स वगैरह गाए जाते हैं लोगों के द्वारा, ठीक है। तो मणिपुर में ये जो है फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है, ढोलक वगैरह भी इसमें यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे जो हीरोइक बैटल स्टोरीज जो रहती हैं वो यहाँ पे परफॉर्म की जाती हैं मणिपुरीज के द्वारा अगेंस्ट द ब्रिटिश एम्पायर 1891। थंगटा की बात करें, ये एंशिएंट मार्शल आर्ट फॉर्म है मणिपुर का, इसको हैंग लैगोंग भी बोला जाता है। थंगटा इज़ अ स्वॉर्ड, ठीक है, यानी कि तलवार है। Spear dance where Thangta means sword and Ta means spear. Okay, I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जा रही है वीर कुंवर सिंह के बारे में। वीर कुंवर सिंह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी रही अगर हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। ये एक ग्रेट फ्रीडम फाइटर थे। अभी हाल ही में ही इनको गवर्नमेंट के द्वारा ट्रिब्यूट पे किया गया है वीर कुंवर सिंह को। 1777 से 1858 तक इनका लाइफ पीरियड रहा, लाइफ टाइम पीरियड रहा। तो इनकी हाल ही में अभी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर, कर, की जाएगी ट्वेंटी थर्ड अप्रैल में। अगर इनकी बात करें, ये उज्जैनिया उज्जैनिया फैमिली से बिलोंग करते थे, परमार राजपूत थे, जगदीशपुर करंटली पार्ट है ये आज के टाइम में बिहार भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का। चीफ ऑर्गेनाइजर थी ये, फाइट की गई इनके द्वारा against British in Bihar. Popularly इनको वीर कुंवर सिंह के नाम से जाना जाता है। इनके द्वारा लीड किया गया इंडियन जो रेबेलियन था 1857 का, जिसको फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के नाम से हम लोग जानते हैं, जिसको सिपाही म्यूटिनी भी बोला जाता है। तो बिहार में इनके द्वारा एक लीड रोल प्ले किया गया था। Nearly 80 in falling health failing health when he was called taken up arms. इन इनके द्वारा असिस्ट किया गया by the both his brother Babu Amar Singh and his commander in chief here Krishna Singh. बड़ी अच्छे तरीके से इनके द्वारा फाइट की गई ब्रिटिश फोर्सेस के खिलाफ nearly a year and remain invincible until the end. And he was an expert in the art of guerrilla warfare. Guerrilla guerrilla warfare क्या रहता है?
जैसे तानाजी मूवी आप लोगों ने देखी होगी, जैसे छुप के वार करना, ठीक है, वो क्या करते थे, जैसे अजय देवगन और उसमें था सैफ अली खान, ठीक है, तो उसमें गोरिल्ला वॉरफेयर बता रखा है, छुप के वार किया जाता है उसमें, ठीक है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट थे ये। इनकी यानी कि इनकी डेथ कब हुई, यानी कि शहीद हुए 26 अप्रैल 1858 में, यानी कि इसी मंथ इनकी जो है शहीदी दिवस भी हम लोग सेलिब्रेट करेंगे। इनके द्वारा कंट्रीब्यूट किया गया इंडियाज़ फ्रीडम मूवमेंट में, रिपब्लिक ऑफ इंडिया यानी कि यहाँ पे एक कोमेमोरेटिव स्टैम्प, यादगिरी जो स्टैम्प थी इनके नाम की, तो ट्वेंटी थर्ड अप्रैल 1966 में यहाँ पे इशू की गई। गवर्नमेंट ऑफ बिहार के द्वारा ऑल्सो इस्टेब्लिश किया गया वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी को, कहाँ पे, अराह में 1992 में। 2017 में वीर कुंवर सिंह सेतु यहाँ पे इनोग्रेट किया गया, जिसको आरा चपरा ब्रिज के नाम से जाना जाता है और ये कनेक्ट करता है नॉर्थ एंड साउथ बिहार को। 2018 में सेलिब्रेट किया गया 160 anniversary of Kunwar Singh's death. Government of Bihar relocated of statue to of him Heinrich park में, और ये पार्क को रीनेम किया गया as a Veer Kunwar Singh Azadi park. I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे Preamble के बारे में। Preamble काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अगर हम लोग बात करते हैं तो। Preamble to the Indian constitution, preamble जो है ये इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है, एक डॉक्यूमेंट है और एक्सप्लेन डॉक्यूमेंट है। अगर बात करें फिलोसफी एंड ऑब्जेक्टिव्स की, जैसे बुक रहती है उसमें आप देख सकते हैं कि इंडेक्स में क्या-क्या बता रखा होता है कि बुक में आखिर होता क्या है, आपको इस बुक में क्या-क्या चीज़ें पढ़ने को मिल सकती हैं। वैसे ही हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो एक डिटेल डॉक्यूमेंट है, एक रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है वर्ल्ड का, तो वहाँ पे आपको Preamble बता रखा है स्टार्टिंग में ही, और वहाँ पे Preamble के थ्रू आपको ये समझाने की कोशिश की गई है आखिर हमारे Indian Constitution में है क्या क्या। तो Preamble जो है ये बेसिक आइडिया देता है हम लोगों को कि इसमें इसका नेचर क्या है, इसका सोर्स क्या है, स्टेटमेंट क्या है, और ये इसको अडॉप्ट किया गया कौन सी डेट को किया गया। अगर Preamble, Preamble की बात करें हमारे इंडियाज़ कॉन्स्टिट्यूशन की, तो जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लाया गया था, जो कॉन्स्टिट्यू कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के द्वारा अडॉप्ट किया गया 22 जनवरी 1947 में। इसके द्वारा Preamble जो है ये सोर्स किसका है, यानी कि इसका सोर्स कहाँ से लिया गया है, पीपल ऑफ इंडिया से। तो ये याद रखिएगा, कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। Preamble जो है ये डिक्लेयर किया गया हमारी कंट्री में, तो इससे related sovereign, socialist, secular and democratic republic जो वर्ड्स हैं ये भी डिक्लेयर किए गए। इसी के साथ जो Preamble स्टार्ट किया गया, यहाँ पे जस्टिस रखे गए। जस्टिस कौन-कौन से, social, economics and political justice. अगर मैं जस्टिस की बात करूँ तो ये कहाँ से लिए गए हैं, कौन सी कंट्री से लिए गए हैं, तो ये रशिया से लिए गए, रशियन रेवोल्यूशन से। अभी मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ कि रशियन रेवोल्यूशन कब हुआ था, कौन से ईयर में हुआ था। तो यहाँ पे सिटीजन्स के लिए यहाँ पे सिक्योर किया गया जस्टिस, लिबर्टी एंड इक्वलिटी, और प्रमोट करना हम लोगों ने फर्टिनिटी यानी कि भाईचारा, और मेंटेन करके रखना है unity, integrity of the nation. Clear.
डेट जो है यहाँ पे Preamble में मेंशन जो की गई है 26 नवंबर 1948 में, सॉरी यहाँ पे 26 नवंबर 1949 की बात की गई है, ठीक है। यहाँ पे 26 नवंबर 1949 में हम लोग क्या सेलिब्रेट करते हैं, हम नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन डे भी सेलिब्रेट करते हैं। याद रखिएगा इस दिन हम लोगों ने संविधान को अडॉप्ट किया किया था, अपनाया था, पर 26 जनवरी 1950 में हम लोगों ने इसको इम्प्लीमेंट किया था। तो 26 जनवरी 1950 को जो है जो इम्प्लीमेंट किया गया, उसके बाद हम लोग रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करते हैं। तो इस दिन हम लोग संविधान दिवस सेलिब्रेट करते हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं Preamble को, जस्टिस है, ठीक है। तो यहाँ पे sovereign, socialist, secular and democratic republic, कई बार ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखने को बताने को आ जाता है कि इसको लगाइए, तो यहाँ पे डिक्शनरी फॉर्म में है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ऐसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिबर्टी, इक्वलिटी एंड फर्टिनिटी। अगर मैं इक्वलिटी, लिबर्टी और फर्टिलिटी की बात करूं तो ये जो है हम लोगों ने कहाँ से लिए, ये फ्रेंच रेवोल्यूशन से लिए हैं, क्लियर। तो ये भी आप लोगों ने याद रखना है, तो कई बार ये पूछा भी जा चुका है, क्लियर। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। उसके अलावा बात करें कि Preamble जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है या नहीं है, तो ये भी ये क्वेश्चन जो है यूपीएससी के द्वारा पूछा गया। तो केशवानंद भारती केस आया फर्स्ट टाइम, यहाँ पे थर्टीन जजेस बेंच यहाँ पे देखने को मिले, सबसे ज़्यादा जजेस इसी केस में बैठे। तो यहाँ पे बेसिक स्ट्रक्चर यहाँ पे डिफाइन किया गया, क्लियर। तो यहाँ पे केशवानंद भारती केस जब आया 1973 में, तो यहाँ पे पिटीशन डाली गई, रिट पिटीशन। तो यहाँ पे Preamble जो है कॉन्स्टिट्यूशन का जो है पार्ट कंसीडर किया गया। Preamble is not a supreme power और source of any restriction and prohibition, but it's play important role in the interpretation of the status and provision of the constitution. Term जो है सोशली सेकुलर इंटीग्रिटी, इसको एड ऑन किया गया forty second constitution amendment act 1976 के तहत। सोशलिस्ट सेकुलर को ऐड किया गया between sovereign and democratic. Unity of nation को चेंज किया गया as a unity and integrity of nation. I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। और ये सारे changes forty second constitution amendment act 1976 के तहत किए गए और इस अमेंडमेंट को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से भी जानते हैं। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। इसके अलावा कुछ फैक्ट हैं ये आप लोगों को याद रखने हैं। आर्टिकल 394 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें आर्टिकल 5 6 7 8 9 63 24 367 379 एंड 394 जो है इसको फोर्स में लाया गया और अडॉप्शन किया गया कॉन्स्टिट्यूशन का 26 नवंबर 1949 में और प्रोविजंस जो लाए गए यानी कि इंप्लीमेंट किया गया चीज़ों को 26 जनवरी 1950 में। कॉन्सेप्ट जो है लिबर्टी, इक्वलिटी, फर्टिनिटी का हमारे Preamble में यहाँ पे मेंशन किए गए और ये French motto of the French revolution से लिए गए। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी।
बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। यहाँ पे लॉर्ड हनुमान जी के बारे में बता रखा है। अभी यहाँ पे हनुमान जयंती गई, क्लियर। हनुमान जयंती जो है उसके उपलक्ष्य पे prime minister of India Shri Narendra Modi ji के द्वारा 108 फीट स्टैचू जो है लॉर्ड हनुमान जी की यहाँ पे गुजरात में इनोग्रेट की गई। आश्रम of Bapu Keshavananda ji video conference के तहत occasion of Hanuman Jayanti. Statue जो है ये second most about the four statue जो बिल्डअप किए गए हैं अक्रॉस द कंट्री, उससे, उससे ये बड़ी है। हनुमान चार धाम प्रोजेक्ट के तहत इसको क्या किया गया है, इनोग्रेट किया गया है हनुमान जी की स्टैचू को। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। तो ये था इंपॉर्टेंट सेशन 15 एंड 16 अप्रैल का। पीडीएफ इसकी आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगी, Instagram पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपने डाउट को ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you for watching my video. जय हिंद।